तो हमारा आज का क्वेश्चन है कि write a program that reads a number of seconds and prints it in form of minutes and second. यानी कि यहाँ पर मुझे पूछ रहा है कि enter the number of seconds. मैंने यहाँ पर एंटर किया हंड्रेड, राइट। तो इसने मुझे रिटर्न किया कि वन मिनट एंड फोर्टी सेकेंड, यानी जो मैंने इनपुट किया हंड्रेड उसमें एक मिनट और चालीस सेकेंड है। अगर मैं दूसरा इनपुट डालूँ, मान लेते हैं टू हंड्रेड, राइट, तो इसने मुझे वापस रिटर्न किया थ्री मिनट एंड ट्वेंटी सेकेंड। हमें कुछ ऐसा ही प्रोग्राम लिखना है जिसमें हम इनपुट सेकंड्स में डालें और वो हमें मिनट्स और सेकंड्स में आउटपुट दे। तो हम इस 200 वाले एग्जाम्पल को कंसीडर करते हुए चलते हैं दूसरी जगह, यानी अपनी दूसरी स्क्रीन पर, और वहाँ पर मैं इस 200 को, यानी हमने इनपुट जो दिया वो था हमारा 200, ओके। अब इस 200 में मुझे मिनट चाहिए, मिनट कितने हैं, तो एक मिनट में होते हैं कितने, 60 सेकेंड। तो ये 200 सेकेंड्स में अगर मैं इसको 60 से डिवाइड कर दूं, राइट, तो और फिर 60 इंटू थ्री जो कि होगा 180, और फिर नीचे हमारा रिमाइंडर बचता है 20। तो यहाँ पर देखने वाली बात है कि ये जो 200 है ये हमारा इनपुट था, एक मिनट में हमारे पास 60 सेकेंड्स होते हैं और इस 200 में हमारे पास 3 मिनट हैं, और ये जो रिमाइंडर बच गया 20, इतने सेकेंड्स हमारे पास 200 सेकेंड्स में से बचे हुए हैं। तो ऐसा ही प्रोग्राम हमारा कुछ काम करने वाला है। सबसे पहले तो हमें ज़रूरत पड़ेगी इनपुट लेने की, तो उस इनपुट को मैं स्टोर करूंगा एक टाइम नाम के वेरिएबल में, और वहाँ से मैं इनपुट लूँगा टाइम को, जैसे कि enter the number of seconds. अब बारी आती है कैलकुलेशन की। मिनट को मैं स्टोर करूंगा एक मिनट नाम के वेरिएबल में, और उसके लिए मैं क्या करूंगा कि जैसे हमारा वहाँ पे 60 इंटू थ्री था, तो अगर हम 200 को 60 से डिवाइड करते हैं तो, तो हमारा जो आंसर है वो पॉइंट में आएगा, लेकिन हम पॉइंट नहीं चाहते। तो पॉइंट हटाने के लिए हमारे पास Python हमें देता है फ्लोर डिवीज़न। तो जो हमारा टाइम है, इनपुट है, उसका फ्लोर डिवीज़न कर दें हम किससे, 60 से, और फिर जो सेकंड हमारा था वो था हमारा रिमाइंडर। हमें रिमाइंडर निकालने के लिए Python भी हमें उसका ऑप्शन देता है जो कि है मॉड्यूलस ऑपरेटर। जैसे कि जो हमारा टाइम है वहाँ पर मॉड्यूलस का साइन और फिर 60, ये हमारा होगा कुछ यूं। अब कैलकुलेशन हो गई अब पूरी। सिंपल हमें इस रिजल्ट को प्रिंट कर लेना है। प्रिंट में हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो मिनट, कितने minute, mint minute and कितने सेकंड? सेक सेकंड्स। अगर मैं इस प्रोग्राम को अब रन करूं, ये मुझसे इनपुट मांग रहा है कि enter the number of seconds, तो मैंने यहाँ पर दिया वापस 200, तो इसने मुझे रिटर्न कर दिया 3 मिनट एंड 20 सेकेंड। अब अगर मैं दूसरा इनपुट डालूं जो कि है 100, तो इसने मुझे रिटर्न किया 1 मिनट एंड 40 सेकेंड, राइट। अब अगर मैं तीसरा इनपुट डाल के चेक करूं, जहां पर मैंने इनपुट दिया 10,000, और तो यहाँ पर मुझे आता है 116 मिनट एंड 40 सेकेंड्स। आई होप कि आपको ये प्रोग्राम समझ में आया होगा और पसंद भी आया होगा। अगर आपके पास भी ऐसे कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके ऊपर भी एक video बना दूंगा। अब मिलते हैं अगले video में एक नए प्रोग्राम के साथ। Good bye.